एक में हूँ तो वो सवाल कर सकते हैं जी नमस्कार जाकी साब मेरा नाम है राजेश्वर मैं नवी मुंबई निरूल से आया हूँ और मुझे यहाँ पर लेके आ रहा है मेरे दोस्त श्री अजीम मुलतानी ने तो मैं एक प्राइवेट कमपनी में नौकरी करता हूँ तो मेरा यह कहना है हम जो लोग बोलते हैं कि मैं हिंदू हूँ मुसलमान बोलता है मैं मुसलमान हूँ सिख बोलता है मैं सिख हूँ क्रिश्चन बोलता है मैं इसाई हूँ तो सब लोग अपने अपने धर्म का अपना परिचाई देते हैं तो मेरा सवाल ये है कि इस धर्म को बनाया किसने है और अगर बनाया है तो किस मकसद से बनाया है क्या हम सिर्फ एक धर्म को मान नहीं सकते हैं जो कि इंसानियत धर्म है और कोई धर्म को न माने ना हिंदू, ना मुस्लिम, न सिख, न इसाई और किसी भी धर्म को कबूल करवाना क्या जरूरी है मैं सब का अच्छा सवाल है बहुत अच्छा सवाल है और एक सवाल साथ में इसमें जुड़ा हुआ है सर मैं पुछना चाहूंगा इना किसी धर्म को कबूले बगेर क्या इनसान नेक और सही रास्ते पे चल नहीं सकता है और ये जो अपने अपने धर्म के गुरू है वो किस लिए अपने धर्म का प्रचार करते हैं और किस मक्सद से करते हैं ये मेरा प्रश्न है मैं सब कर अच्छा सवाल है और वो ना जाए इन्सानियत भाइसाब पुछते दर्म होना चाहिए की फिर पुछते क्या धर्म को गबूल करना जरूरी है और क्या एक धर्म में मनना जरूरी है भाइसाब नE अच्छा सवाल किया कोई कहता है मैं मुस्लिम हूँ कोई कहता है हमें हिंदू हूँ कोई कहता है हमें हिसाई हूँ कोई कहता है सिर्फ हूँ एध़न को किसने बनाया और ध़ना चाहिए एक आपके पेले भाग जो सौवाल का header बिल्कुल सही है टॉरान में लाट अलопिर श्रॉत aç आप lesson का again नद दिना इंद लगालि इसलाम लृह के नजदिक सुर्फ एक ही दीन से ही है वो है अपनी जिन्दगी लृह के खुदा के ईशौर के भगवान के एकामात के मताबिक बसर करना तो दीन होना चाहिए एक ही इतने दीन किस ने बनाया हमारा खालिक, हमारा मालिक, हमारा रब, हमारा इच्वर, हमारा भगवान, हमारा अल्ला, सिर्फ एक ही दीन बनाया, एक ही मख़भ बनाया, वो है अमन हासिल करना शांती हासिल करना सलामती हासिल करना अपने खालिक के एकामात के मताबिक जिंदगी बसर करने के बाद इसी लिए दीन, मजब, खालिक ने सिर्फ एक ही बेजा लेकिन वक्त के दौरान मिलावट होते गए मिलावट होते गए मिलावट होने के वज़े से अल्ला ने दूसरे नभी बेजे दूसरी किताब बेजे फिर मिलावट होई और दूसरे पैगंबर बेजे और एक किताब बेजे उसे सही करने के लिए इस तरीके से اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم कि Allah ने इस जमीन पे एक लाग चौबीस अजार पैगंबर भीजे कई किताबे भीजे आखरी किताब कुरान में लिखा है सुरे राद में सुरा नम्बर 13 आयत नम्बर 7 कि हर कौम पे मैंने पैगंबर भीजा सुरे राद सुरा तेरा नम्बर 7 और सुरे राद सुरा नम्बर 13 नम्बर 38 में कि हर दोर में हम ने एक किताब नाजल की आखरी किताब है खुरान आखरी पैगंबर मुमस ﷺ हमारे खालिक ने एक ہी मधब भीजा हमने उसमें मिनावर पैदा की मख़ब का अगर सही मानी ले हिंदू की क्या मानी हिंदू की मानी ये है कि जो इंसान हिंदूस्तान में रहता है जो इंडस वैली के इस स्थरफ रहता है उसे कहते हिंदू ये लफ्स सबसे पहले बार इस्तिमाल क्या था अर्बों ने हिंदुस्तानी के लिए इस लबस के एतिबार से मैं हिंदू हूँ उसके बाद लोगों ने का कि ने हिंदू वो है जो बुद्परस्थी करता हुग अलत है तो सही मानी हिंदू के मैं हिंदू हूँ इसाई के मानी क्या उससे ज्यादा हिसाई हूँ क्योंकि मैं इसाई आले सलाम के बातों पर और अमल करता हूँ बनिजबत वो लोग जो अपने आपको हिसाई कहते है तो उसलिए आज से मैं और पका हिसाई हूँ जू का मतलब क्या जू का मतलब वो जो खुदा से अल्ला से मौबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबब عمل करे। भाज़ घुन gummy बनने के लिए सबसे पहले आपको अच्छा इनसान मने पढ़ें गा हैं अच्छा इनसान मनना मतलब मतलब स्कूल पास करें campe नहीं है तो फैर पे इस टी कने के लिए पहले दस्वी तो पास करने पढ़ेंगा रस्वी पास करने के दस्वी के बाद मैं खुश हूँ, नहीं, मैं पिएच दी के बाद खुश हूँ, तो अच्छा मुस्लमन बनने के लिए अच्छा इंसान बनना जरूरी है, जैसा मैंने शुरू में का, आप एक मुझे इसलाम की तालीम बताओ, जो इनसानियत के खिलाफ है, एक मिने, तो इसल मदह्भी एंसानियत का है, लेकिन इसलावा और चीद आपको त्छा रहिए, क्या कहे रहिए, शराamaan मत पूरू और एंसानियत के किताब में आप शराप पी सकते हैं, हमारा खालिक बोलता, ने, शराप पिने से क्या होता है, आज यतने बलातकार हो रहे, असी पीसल से ज्या हैं यह बलातकर करनेवाला शरब के निशह में था या जो आउड़ के बलातकर हुआ गली या दोनों शराब के निशे में थे अस्तीतफित करनी गली हमारे की हमारा रभ कहते है शरामत प्यों इन्सानियत के दिया शराब पीओ आप किस में मानेंगे इन्सानियत या रब में तो इसी लिए मुस्लिम बनना इन्सानियत का पीएच डी है अच्छा इन्सान बनना मतलब स्कूल पास करना मैं बिल्कुल आप से सहमतू का अच्छा इन्सान पहले है बनो फिर मुस्लिम बनो अच्छा मुसलमान बनने के लिए रब की अबादत करना ज़रूरी है आपने पूछा कि कोई मजब को फॉलो करना ज़रूरी है बिल्कुल अगर आपके पास रूल्स रेगुलेशन नहीं है आप जो स्कूल में जाएंगे आप बोलेंगे स्कूल के मैं A, B, C, D, B पढ़ूँगा, Z पढ़ूँगा, ने, A, B, C, D, E, F, G, काइदे से पढ़ो. आप कोई काइदा फॉलो, आब बोलेंगे, रूल फॉलो करना ज़रूर है, मैं लेफ्ट एंड पे रहे चलाऊँगा, राइट एंड पर चलाऊँगा, इंदुस्तान में तो राइट एंड ड्राइब, अमेरेका में तो लेफ्ट एंड ड्राइब, ने, लाय के उपढ़ पहुब्पाइन में है अफ horizon Gisha beign चलाने के लिए रूल चाहिए इसकुल में जाने क्रिव रूल चाहिए जिन्दगी बसे करने के लिए रूल ने आप ऑप जिए नाउक में इसे ख्वांगा चलें का ने मुझ में एक तो यह मारा खालिक आप जब बिमारा होते किसके पाचते दॉक्टर के बात जाते हैं, डॉक्टर को इल्म है, इनसान के जिसम के बारे में, वो खालिक और सबसे बड़ा डॉक्टर है, वो जानता है क्या अच्छा है क्या बुरा है, इसलिए खालिक जो कहता है, हमाद को बनाने वाला जो कहता है, उसके एकामात पे चलने से बच्छे म मुसलमान बन सकते और सबसे ज्यादा मुसलमान बन सकते और इंसान बन सकते मैं पूछना चाहता हूँ आप मानते खालिक में खालिक का मतलब मुझे नहीं पता बनाने वाला आप एक किश्वर में मानते एक खुदा में मानते या ने खुदा में मानते मैं तो सभी जगा जाता हूँ मंदिर जाता हूँ मस्जिद जाता हूँ लेकिन मैं किसी को मानता नहीं मैं इसे भी मानता हूँ मैं भी मंदिर जाता हूँ मस्जिद जाता हूँ एक पावर जो है जो हमको रूल करती है मैं उस चीज़ को मानता हूं एक पावर दो पावर ने ना एक पावर जो है तो पूछ रहा हूं मैं एक पावर को मानते हैं दो पावर को मानते हैं यह की पावर को मानता हूं मैं भी एक पावर को मानता हूं मंदिर बिजाता हूं मस्जिद बिजाता हूं लेकिन मंदिर जाके बुद्परस्ती ने करता हूँ मूर्थी पूजा ने करता हूँ क्योंकि वो पावर कहते है मूर्थी पूजा मत करो मूर्थी मतलब वो पावर वाले को आप कम पावर दे रहे बराव ना तो हिंदू मदब कहता है मूर्थी पूजा मत करो इसाई मजब केता है मूर्ती पूर्जा मत करो खुरान केता है मूर्ती पूर्जा मत करो एक पावर उसको पावर को इश्वर को खुदा को अल्ला को लेकिन एक है ना के दो है एक ही है बेलकुल से एक पावर को मानते बिल्कुल अन्हें एक इश्वर को मानते एक खुदा को मानते हैं, एक अलग को मानते हैं, आप बुद्फरस्ती मूर्ती पूजा गलत नियदा है, यही तो बात है, आप बहुत ब NBA करते हैं?? वो चलते आ रहा है बच्पन से चलते हैं मेरे पर दादा भी कहते हैं जमी चपटी है लेकिन मैं जब स्कूल में जाता हूं डॉक्टर बन गया बट हम मुर्ति की पूजा करने की वज़े से मैं मानता हूं कि मैं गौड फियर हूं मुझे डर है मैं गलत काम से बचता हूं हां गलत काम करते हैं लेकिन गलत काम से बचते हैं दोनों में टक्रा हूं है आप गलत काम से बचते हैं फिर बलत काम करते हैं मुर्ति की पूजा करने से मैं गलत काम से बचता हूं आपने का मुर्ति की पूजा करना गलत है मैं मुर्ति की पूजा करता हूं गलत काम से बचता दोनों कॉंटे डिक्टेंगे शराब पीना गलत है फिर भी पीता हूँ और गलत काम ने करता हूँ और प्यूँगा तो बलातकर करूँगा ना आप नहीं पीता हूँ आप नहीं पीता है अच्छी बात है अलहम्दुलिल्ला आपके वेद में लिखाई बाइबल में लिखाई गुरान में लिखाई तो क्यूं करते बचने का है तो उस पावर उस ताकत उस अल्ला उस खुदा उस भगवान के एकामात पे अमल करो मुर्ति पूज़ा करने से क्या मिलेंगा आपको आप गुरान मजीद पढ़ो पुरान मजीद आखरे पे काम है उस पावर का तो अगर आप जानते हैं कि मुर्ति पूज़ा गलत है तो गलत काम से का सही रस्ता मिल सकता है चोरी करना गलत है लेकिन मैं क्या करता हूँ चोरी करता हूँ और गरीबों में बाटता हूँ सही है? गलत है गलत है चोरी करना खलत है अपमानते हैं क्या चोरी करता हो लेकिन गरीबों में बाटता हो अरे गरीबों में बाटने का तो महिनत करके बाटो ना चोरी करके महिनत मत करो महिनत करके महिनत करो और हलाल की कमाओ और गरीबों में बाटो उसी तरीके तरह आप जानते मूर्ति कु क्यों करते क्थे अंकि आपके पर रादा करते आए है मेरे पर रादा कहते ते dinya चपती के मैं कह ता हूं पे दुनिया टुनिया घोल है के ट्थिए घोल आपके पर दादा क्या कहते देघंच अचप्टी के गोलि कहते Fachu De head आपके बाप दादा ने पर दादा गोली कहते थे जब हजार सार पहले बिलकुल आपके दादा का नाम क्या था पता निए हाँ तो आप का लिए हमा में फिक रहे हां इंसानियत हजार सार पहले कहती थी कि दुनिया चपती है आपके परदादा का नाम क्या है आपके परदादा का नाम क्या है आपके परदादा क्या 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 है दुनिया चपती है क्या होले मैं कुछ नहीं के सकता है कि मैंने सुना नहीं है यह लिकिन साइन्स कहती है मेरे पर तो हुआ मेरा नाधा कहते थे कि चप्टी है। है को आप मानते हैं पिंद्र किकृष्ट चुके जब तरक्की करते गलज वी चनक करनेंगे के सब्सक्राइगे। कोशिश कर生ंगा चोडने के... मानते हैं एक पावर मिए एक खुदा में एक इस हिजवर में में बुद्परस की गलत है और कोशिश करेंगे इसको छोड़ने के आप मानते हैं कि मुझे पढ़े बाता नहीं मुझे नहीं मत इसलिए मैं चाहूंगा कि आप पढ़िये अपको कुरान मुझेद का तर्जुमा दोंगा अंग्रीजी जानते हैं इस आप हिदायत पाएंगे और इंशाल्ला जो भी मुश्किल आते आप मुझे पूछ सकते या हमारे इदारे को लिख सकते और जब आप एकदम संतुष्ट हो जाएंगे कि सही किताबे फिर आप एकदम अच्छे अभी आप इंसान है अच्छे इंसान है और अच्छे पीएडी बनेंगे उस दिन का में करूंगा शुकुरिया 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 थैंक्यू